Hi guys and welcome back to our YouTube channel. केम छो बधा मजामा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो सबसे इम्पोर्टेंट होने वाला है हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज जो तीनों स्टॉक की हम लोग बात करने वाले हैं वो तीनों ज़बरदस्त स्टॉक हैं। उनमें से जो फर्स्ट स्टॉक मैं बात करने वाला हूँ वो एक फ्रेशली न्यू ब्रेकआउट स्टॉक है। दूसरा जो मैं स्टॉक बात करने वाला हूँ वो एक स्टॉक जो है उस स्टॉक का आईपीओ आया था, तब से वो स्टॉक ऊपर गया, फिर अपना जो है आईपीओ का जो लो था उसको टेस्ट किया, बहुत सारे वीक या मंथ हम लोग बोल सकते हैं कंसोलिडेशन किया एंड अभी हम लोग कहीं ना कहीं बोल सकते हैं वो स्टॉक जो है अपना ट्रेंड चेंज कर रहा है। यस, हम लोग बोल सकते हैं बॉटम पे वो ट्रेंड चेंज कर रहा है। अभी हम लोग बात करते हैं हमारे थर्ड स्टॉक के ऊपर। थर्ड स्टॉक जो है मैंने आपके साथ तीन से चार बार शेयर कर दिया है, बट ये मैं पांचवी बार शेयर कर रहा हूँ शायद से, या तो उससे भी कम, चौथी पांचवी बार शेयर कर रहा हूँ। बट वो स्टॉक इतना स्ट्रॉन्ग है कि ब्रेकआउट लेवल के नीचे ही नहीं जा रहा है, तो मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा जब तक वो ऊपर नहीं चला जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे साथ न्यू जुड़ते हैं तो उनको भी पता चले कि वो स्टॉक स्ट्रॉन्ग क्यों दिख रहा है। तो आज के दिन पे हम लोग बात करने वाले हैं तीन स्टॉक के ऊपर। एंड निफ्टी जो है आज के दिन पे बोलेंगे हम लोग सोलह अगस्त को स्ट्रॉन्ग दिख रही है। तो चलिए मूव ऑन करेंगे हमारे वीडियो के ऊपर एंड एनालिसिस करेंगे निफ्टी का एंड then हमारे तीनों स्टॉक का। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज जो हम लोग स्टॉक शेयर कर रहे हैं वो मार्केट ओवर होने से पहले शेयर कर रहे हैं, क्योंकि मैं घूमने जाने वाला हूं। गिर आप लोग को मालूम होगा जो गुजरात से बिलोंग करते हैं, तो मैं वहां पे घूमने जा रहा हूं। आज ही मैं अभी निकलूंगा, तो इस हिसाब से मैंने बोला हमारा जो चार्ट फॉर द वीक वाला वीडियो है वो आना ही चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए। इस वजह से मैं थोड़ा अर्ली बना रहा हूँ। ऑलमोस्ट दो बज रहे हैं, तो एक घंटे डेढ़ घंटे में जो है हमारा मार्केट भी ओवर हो जाएगा एंड उससे पहले मैं जो है वीडियो ख़त्म करके डाल भी दूंगा एंड कल आप लोग देख लोगे, मीन्स आज आप लोग सैटरडे को देख भी लोगे। तो हमारा जो मोटिव है चैनल का वो वीडियो मिस नहीं होना चाहिए, कुछ भी हो जाए। तो चलिए मूव ऑन कर लेते हैं हमारे निफ्टी के एनालिसिस पार्ट के ऊपर। तो ये आप लोग देख रहे हो निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम। अभी हम लोग ने लास्ट सैटरडे वाले वीडियो में बात किया था इस दिन ये वाले फ्राइडे के कैंडल की, कि ये कैंडल जो है बहुत स्ट्रांग नहीं दिख रही है। वैसे ही हुआ, तीन दिन यहाँ पे हम लोग को डाउनफॉल देखने को मिला, बट आज कहीं ना कहीं फ्राइडे की क्लोजिंग है और बहुत ही अच्छी स्ट्रेंथ दिखा रहा है। अभी तो फिलहाल दो बज रहे हैं, लास्ट आपको तीन बजे का चार्ट आपको खुद को देखना पड़ेगा। अभी फिलहाल दो बजे जो है बहुत ही अच्छी क्लोजिंग मिल रही है। अभी मैं बात करूं हमारा क्या अभी पॉइंट ऑफ व्यू बनेगा। हम लोग का जो है पिछला फ्राइडे का हाई क्रॉस ओवर हो गया एंड स्ट्रेंथ भी दिखा रहा है स्टॉक। मैं बात करूं फर्स्ट सपोर्ट की, तो अभी जो हमारा फर्स्ट सपोर्ट जो होगा वो ये मंडे के दिन का गैप डाउन ओपन हुआ था, वो हम एज अ हमारा सपोर्ट वर्क करेगा, जो होगा twenty three thousand nine hundred rupees के पास। एंड दूसरा जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो हम लोग ने बात किया ही हुआ है कि ये वाला जो है twenty three thousand six hundred and sixty five का, वो हमारा सपोर्ट की तरह वर्क करेगा।
रेजिस्टेंस की मैं बात करूं तो ये एक आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है 24,780 रुपीज़ के पास एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। बाकी तो है ऑल टाइम हाई वाला अपना रेजिस्टेंस तो है। तो चलिए मूव ऑन करते हैं आज के कौन से कौन से तीन चार्ट फॉर द वीक वाले हमारे stocks है। आज का जो हमारा first chart for the week है वो एक कंपनी है जिसका नाम है पोकरना लिमिटेड। ये जो स्टॉक है ऑलमोस्ट दो साल के बाद ब्रेकआउट कर रहा है एंड ब्रेकआउट कैंडल जो है बहुत ही मैसिव बनी हुई है। तो चलिए करते हैं इस स्टॉक का एनालिसिस। अभी ये आप लोग देख रहे हो पोकरना लिमिटेड का वीकली टाइम फ्रेम। मैं बात करूं तो इस स्टॉक ने जो है 2022 जनवरी में अपना हाई मारा था समवेयर अबाउट 840 रुपीज़ के पास। अभी मैं बात करूं ब्रेकआउट लेवल की तो अभी जो हमारा ब्रेकआउट लेवल है वो है 840 रुपीज़ से लेके 800 रुपीज़ का जो है ब्रेकआउट लेवल था, जो है जो अभी सपोर्ट एज अ वर्क करेगा। आ, इस वीक की मैं बात करूं कैंडल की तो ऑलमोस्ट जो है साढ़े बारह परसेंट की हमारी जो है कैंडल बनी है एंड बहुत ही अच्छा स्क्रीन के ऊपर ब्रेकआउट दिख रहा है। फर्स्ट इसका जो ब्रेकआउट हुआ था वो ये लेवल के आसपास हुआ था 636 से 620 रुपीज़ के बाद। यहाँ से जो है स्टॉक ने अच्छा मोमेंटम दिखाया। अभी हम लोग बात कर लेते हैं इस स्टॉक में जो हमारा ट्रेड प्लान कैसे बनेगा। अगर ये स्टॉक जो है 860, 850 के अराउंड मिलता है तो बहुत बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है हमारे लिए। अगर ये स्टॉक जो है अपना वीकली लो तोड़ देता है जो है हमारा 750 रुपीज़ ये वाला लेवल जो तोड़ देता है तो हमारे लिए जो होगा ब्रेकआउट फेलियर माना जाएगा। अगर मैं बात करूं टारगेट की तो टारगेट जो है हमारा ऑलमोस्ट बनेगा 1120 रुपीज़ के पास, जो ऑलमोस्ट आप लोग पकड़ सकते हो तो 30 टू 35 परसेंटेज का हमारा टारगेट बन रहा है। तो ये था हमारा आज का first chart for the week. तो चलिए बात कर लेते हैं हमारा second chart for the week कौन सा है। तो ये स्टॉक जो है एक रेस्टोरेंट इंडस्ट्री से बिलोंग करता है एंड कहीं ना कहीं ये रेस्टोरेंट का नाम आप लोग ने सुना होगा। अगर आप लोग मेट्रो सिटी में रहते हो तो कहीं ना कहीं इस रेस्टोरेंट का नाम आप लोग ने ज़रूर से सुना होगा। तो इस स्टॉक का नाम है Barbeque Nation limited. Yes, Barbeque Nation कर रहा है अपना जो है बॉटम के पास ब्रेकआउट, या तो हम लोग बोल सकते हैं ट्रेंड रिवर्स। तो चलिए जानते हैं इस स्टॉक में इतनी क्या खास बात है जो हम लोग ट्रेंड रिवर्स बोल रहे हैं इस स्टॉक में। तो चलिए स्क्रीन के ऊपर, तो ये आप लोग देख रहे हो बारबेक्यू नेशन का weekly time frame. First of all हम लोग इसकी हिस्ट्री से शुरू करते हैं कि क्या एनालिसिस हम लोग का बन रहा है। तो आप लोग देखोगे तो यहाँ पे ओपन हुआ था ये समवेयर अबाउट स्टॉक फिफ्थ अप्रैल 2021 को, ऑलमोस्ट तीन साल पहले। तो ये जो स्टॉक है 481 रुपीज़ पे आया था। ये स्टॉक का एक नेचर था, थोड़ा बहुत ऊपर जाता था नीचे आया, ऊपर जाता था नीचे आया, ऊपर जाता था नीचे आया, ऐसे करते करते ये जो स्टॉक है ऑलमोस्ट 480 रुपीज़ से ये जो स्टॉक है 2000 रुपीज़ के पास गया था एंड हम लोग बोलेंगे 300% रिटर्न हमको बना के दिया था। अभी ये तो बात हो गई पुरानी, बट अभी क्या हो रहा है इस स्टॉक में कि मैं बोल रहा हूँ ट्रेंड रिवर्स हो रहा है। तो चलिए चार्ट के ऊपर हम लोग देखते हैं।
फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग देखोगे इतनी अच्छी तेज़ी के बाद ये स्टॉक ने जो है कूल डाउन किया एंड कहीं ना कहीं हम लोग बोलेंगे तो डाउन ट्रेंड में चला गया था। अभी जो है स्टॉक करंटली आप लोग देखोगे तो बॉटम आउट हो चुका है, ऐसा हम लोग को लग रहा है। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग जो है अपना आईपीओ वाली कैंडल का लो मार्क करोगे तो कहीं ना कहीं वहीं से ही सपोर्ट लिया है एंड आईपीओ वाली कैंडल का जो है लो इसने तोड़ा नहीं है, एक बार तोड़ा था बट वो वापस से ऊपर चला गया था, तो ये परफेक्ट हम लोग बोलेंगे सपोर्ट की तरह एक्ट किया। अभी आप लोग देखो कि ये स्टॉक जो है जब भी गिर रहा था तभी आप लोग देखोगे कहीं ना कहीं डाउन ट्रेंड में आया, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, वापस से ऊपर गया, सपोर्ट लिया, वापस से ऊपर गया एंड यहाँ पे आप लोग देखोगे तो इनवर्स हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट आया हुआ था हमारे चार्ट के ऊपर, तो इस वजह से हम लोग जो है इस स्टॉक में अच्छा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। अभी मैं जो है सिंपली आपको एक बार लाइन मार्क करके दिखा देता हूँ तो आप लोग को इजीली समझ में आ जाएगा हमारा ट्रेड सेटअप कैसे बन रहा है। ये जो स्टॉक ने जो है अपना बेस बनाया, ऑलमोस्ट हम लोग बोलेंगे मार्च के मंथ में ये स्टॉक गिर रहा था एंड मार्च का जो मंथ का हाई था वो इसने क्रॉस ओवर कर दिया है एंड बेस जो फॉर्मेशन बना था नीचे की साइड एंड उसको ब्रेकआउट किया तो बहुत ही अच्छा स्ट्रेंथ दिखा रहा है ये स्टॉक। अभी हम लोग बात कर रहे हैं इसके ट्रेड सेटअप के ऊपर, तो यहाँ पे अगर ये जो स्टॉक है 600 के अराउंड मिलता है तो बहुत ही अच्छी एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है आप लोगों के लिए। एंड अगर ये जो स्टॉक है 530 के नीचे निकल जाता है तो हमारा जो है ब्रेकआउट फेलियर हो जाएगा इस स्टॉक में एंड वापस से जो है ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में चला जाएगा। इस स्टॉक में जो है हम लोग अज्यूम कर रहे हैं पहले से ही कि ये जो स्टॉक है रिवर्स हो रहा है एंड हम लोग जो है रिवर्स के ऊपर कैच कर रहे हैं इस स्टॉक को। अभी मैं बात करूँ फर्स्ट रेजिस्टेंस की, जो आप लोग एज ए टारगेट हम लोग डिसाइड कर सकते हैं, वो बन रहा है seven ninety five rupees, almost eight hundred rupees का जो फर्स्ट टारगेट बैठ रहा है। एंड बाकी जो है टारगेट ही टारगेट है इस स्टॉक में। अगर ये ब्रेकआउट होता है 800 का तो 1293 एंड उसके बाद जो है हम लोग ऑल टाइम हाई वाला एज अ टारगेट रख सकते हैं। तो ये जो है ट्रेंड रिवर्स कर रहा है एंड अच्छा दिख रहा है ये स्टॉक। तो चलिए बात करते हैं हमारे third chart for the week के ऊपर, जो है पांचवी बार मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि वो स्टॉक जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। अगर मैं बात करूँ हमारे बजट वाले दिन पे भी ये स्टॉक नहीं गिरा था, उससे पहले जो हमारा रिजल्ट आया था इलेक्शन के दिन पे तभी भी ये स्टॉक जो है स्ट्रॉन्ग खड़ा था, ब्रेकआउट लेवल का लो हम लोग बोलेंगे नहीं ब्रेक ब्रेक किया था। तो ये जो है स्टॉक स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। इस स्टॉक का नाम है रिको ऑटो इंडस्ट्री लिमिटेड। यस, ये बहुत टाइम मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, वापस से एक बार शॉर्ट एंड सिंपल वे में सिखा देता हूँ आप लोग को कि क्या हम लोग को देखना चाहिए ब्रेकआउट वाले स्टॉक में। अगर आप लोग नए हो हमारे चैनल के ऊपर तो एक बार लाइक कर देना, हार्ड वर्क लगता है। तो चलिए जानते हैं रिको ऑटो का क्या बन रहा है हमारा एनालिसिस। तो अगर आप लोग देखोगे ये है रिको ऑटो का monthly time frame. First of all इस स्टॉक में आ रहा है 2005 का ब्रेकआउट, तो ऑलमोस्ट आप लोग पकड़ लो 19 साल पुराना ब्रेकआउट आ रहा है इस स्टॉक में। अभी मैं बात करूं फर्स्ट ऑफ ऑल ये स्टॉक जो है 2005 में हाई लगा के आया था ऑलमोस्ट 115 रुपीज़ के बाद, बाद में जो है ये स्टॉक गिरा, वापस से 2017 में ऊपर आया, फिर वापस से गिर गया एंड ये जो स्टॉक है ब्रेकआउट ऑलमोस्ट 2024 में आया हुआ था।
अगर आप लोग को जो है ब्रेकआउट पता नहीं है कैसे वर्क करता है तो हम लोग ने लास्ट वीडियो बनाया हुआ है, तो जाके वो आप लोग चेकआउट कर देना एंड लिंक मैं जो है डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो ये आप लोग देख रहे हो रिको ऑटो में जो है टू थाउजेंड फाइव का ब्रेकआउट आ रहा है, मीन्स बहुत ईयर्स के बाद ब्रेकआउट आ रहा है। मंथली कैंडल देखोगे इसकी तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग बनी थी हमारी मंथली कैंडल एंड ऑलमोस्ट जो स्टॉक है जहाँ मार्च में ब्रेकआउट किया था, मीन्स ऑलमोस्ट ये जो स्टॉक है सिक्स्थ मंथ में अपना जो एंटर कर गया है, बट ब्रेकआउट के बाद ज़्यादा मूव नहीं आया है। ब्रेकआउट कैंडल में मूव आया था फोर्टी परसेंट का, बट अभी कहीं ना कहीं ट्रिगर का वेट कर रहा है। अगर ट्रिगर मिलता है स्टॉक को तो यहाँ से रॉकेट हो सकता है ये वाला स्टॉक। तो चलिए इसके एनालिसिस पार्ट के ऊपर हम लोग बात करते हैं कि हमारा जो है ट्रेड सेटअप क्या होगा। करंट मार्केट प्राइस की मैं बात करूं तो अभी भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है करंट मार्केट प्राइस। एंड अगर ये स्टॉक जो है अपना जो ये हमारा इलेवेंथ मार्च का जो लो है ब्रेक कर देता है वन ज़ीरो एट का, तो हमारे लिए ये जो होगा स्टॉक ब्रेकआउट फेलियर हम लोग मान सकते हैं। अगर आप लोग थोड़ा बहुत बफर रखना चाहते हो तो वन ज़ीरो फाइव के आसपास रख सकते हो। तो ये था हमारा आज का थर्ड चार्ट एंड इसका जो है टारगेट मैं बता देता हूँ आप लोग को मेरा क्या रख रहा है। वन हंड्रेड एंड फिफ्टी सेवन जो है मेरा फर्स्ट टारगेट होगा। एंड अगर वापस से ये स्टॉक जो है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट करता है तो हमारा जो टारगेट बनेगा वो होगा टू हंड्रेड रुपीज़ के पास। तो ये थे हमारे आज के तीनों स्टॉक। अगर आप लोग को हमारे कंसेप्ट समझ में आते हैं तो नीचे एक बार लाइक कर देना एंड कमेंट में आपका ज़रूर से बता देना कि क्या आपको लग रहा है इन stocks के ऊपर एंड क्या आप लोग इन स्टॉक में से कोई भी होल्ड करते हो वो भी मेरे को ज़रूर से बता देना। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आप लोग को मज़ा आया हो वीडियो में तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड नॉलेजेबल लगा हो तो प्लीज़ एक बार कमेंट भी कर देना। Bye bye, see you in next video.